अंडर ग्रेजुएशन के थर्ड ईयर में पहुंचकर आप सभी जो है सोच रहे होंगे कि आफ्टर द अंडर ग्रेजुएशन क्या किया जाए। कुछ स्टूडेंट्स जो है बीएड करेंगे, कुछ स्टूडेंट्स पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे and some other students are doing some other courses. So जो बच्चे after the under graduation post graduation करने की सोच रहे हैं फ्रॉम HPU, सो ये जो वीडियो है उन सभी के लिए होने वाली है। जैसा कि आप जानते हैं कि पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने के लिए आप सभी को जो है Entrance Exam देना पड़ता है, पर HPU की तरफ से कोई भी सिलेबस रिलीज नहीं किया जाता है Entrance Exam के लिए। सो इन दिस सिचुएशन आप Entrance Exam के लिए क्या पढ़ें और क्या ना पढ़ें। So in this video we will discuss about how to prepare yourself for post graduation entrance exam of HPU. So let's get started the video. So entrance exam की तैयारी करने के लिए आप सभी ने सबसे पहले क्या करना है, आपका जो first year, second year and third year की जो सिलेबस है उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है, क्योंकि मैक्सिमम जो क्वेश्चन आएंगे वह यहीं से ही आएंगे। सो सबसे पहले आपका काम होगा जो भी आपका first year, second year, third year का जो सिलेबस है उसको अच्छे से प्रिपेयर करना। और नंबर टू पे अगर आप इस चैनल पे जो है नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें। और बात करेंगे हम नंबर टू की। सो आपने क्या करना है, तैयारी जो है एमसीक्यूज के रूप में करनी है, क्योंकि जो Entrance Exam है वो एमसीक्यूज के रूप में आएगा, एमसीक्यू क्वेश्चन जो है वहां पर पूछे जाएंगे। सो आपने जो है ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस जो है एमसीक्यू की करनी है। अब एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कहां से करें, सो उसके लिए आपके पास जो है दो मीडियम है। एक तो आप यूट्यूब का सहारा ले सकते हैं और एक गूगल का। यूट्यूब में आपके पास जो है आपको जो है मैराथन सीरीज मिल जाएंगी बहुत सारी एमसीक्यूज की। डिफरेंट चैनल जो है उन्होंने बहुत सारे एमसीक्यूज की जो है मैराथन सीरीज बनाई होती हैं, आपके सब्जेक्ट से जो है रिलेटेड आपको जो है वहां पर मिल जाएगी। वहां पर जाएं, यूट्यूब पे जाएं और वहां पर जो है आपके जो एमसीक्यूज हैं उनको सर्च करें, बहुत सारे जो है सीरीज आपको जो है एमसीक्यूज मिल जाएंगी, उनको सुने अच्छे से, उनकी प्रैक्टिस करें। और अब बात करें तो गूगल की, तो गूगल में आपको जो है बहुत सारे एमसीक्यूज का भंडार मिल जाएगा। अगर आपने जो है तैयारी कर ली है, अगर तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर जाके आप जो है प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो गूगल में जाके आपने जो है अपना जो सब्जेक्ट है उसको सर्च करना है, उसके एमसीक्यूज जो है वहां पर आ जाएंगे। और एक मेन बात, जैसा कि आप जानते हैं कि जो आपका प्लस वन एंड प्लस टू का जो सिलेबस होता है उसका एडवांस लेवल जो है थोड़ा सा अंडर ग्रेजुएशन में पूछा जाता है। तो आपने क्या करना है, जैसा कि आपका सब्जेक्ट जो है ज्योग्राफी है, तो क्या करना है, प्लस वन geography MCQs. सो वहां पर जो है आपको चैप्टर वाइज जो भी प्लस वन मटेरियल होगा उसके चैप्टर वाइज जो है एमसीक्यूज आ जाएंगे, उनको भी अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है प्लस वन एंड प्लस टू के। सो आपका जो है मैक्सिमम सिलेबस वहीं से ही कवर हो जाएगा।
आपके जो है मैक्सिमम क्वेश्चन वहीं से ही Entrance Exam में टकर जाएंगे, आपको बहुत ईजी हो जाएगा Entrance Exam क्रैक करना। सो, ये जो है एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करने के लिए मैंने आपको मीडियम बताई, एक तो यूट्यूब एंड एक तो गूगल। और अगर और आप प्रैक्टिस करने चाहते हैं एमसीक्यूज की, सो आप क्या करें, सिंपली बुक स्टोर जाएं, वहां पर जो है बुक सेलर के पास एमसीक्यूज की जो है बुकलेट आती है उसको परचेज कर लें, उसकी भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। उससे आपका जो है और ज्यादा जो है एनहांस हो जाएगा एमसीक्यूज के लिए। सो बहुत सारे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस आपकी जो हो जाएगी, जो कि इनफ होगी spu में Entrance Exam को क्रैक करने के लिए। आपको जो है ईजिली जो है पोस्ट ग्रेजुएशन का जो Entrance Exam है वो ईजिली क्रैक हो जाएगा। ज़रूरी एक पॉइंट की जो ज्योग्राफी के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने ज्योग्राफी का Entrance Exam देना है, सो वो एक मेन चीज़ का ध्यान रखें कि जो Himachal Pradesh की जो ज्योग्राफी है उसको भी पढ़ लें, क्योंकि वहां से भी जो है क्वेश्चन आपको जो है आ जाएंगे। क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि जो अंडर ग्रेजुएशन का सिलेबस है वहां पर Himachal Pradesh की जो ज्योग्राफी है वो नहीं है सब्जेक्ट। सो जो Entrance Exam है उसमें आपको जो है ये पूछा जा सकता है। सो आप जो है उसकी तैयारी भी कर लें, यूट्यूब के ऊपर जो है आपको वीडियोज मिल जाएंगी। सो यही सब था आज की वीडियो में, आपने जो है किस तरह से तैयारी करनी है। अगर आपको जो है पता चल चुका है आपने किस तरह से तैयारी करनी है, सो तैयारी पे डट जाइए और best wishes for the all the students जो कि इस बार का hpu का Entrance Exam देंगे। आपको दोबारा फिर से रिकैप कर देता हूं कि आपने सबसे पहले जो है अपना first year, second year and third year का जो सिलेबस है उसको अच्छे से प्रिपेयर करना है। जो भी उनके एमसीक्यूज हैं उनको सॉल्व करना है, यूट्यूब का सहारा लेना है, गूगल का अगर चाहें तो बुकलेट भी परचेज कर सकते हैं। सो ये सब जो है आपने करना है Entrance Exam को क्रैक करने के लिए। अगर आपको जो है वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी जो है पता चल सके कि जो है Entrance Exam के लिए सिलेबस क्या-क्या आ सकता है। सो उनके साथ शेयर करें और हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब करें अगर आप इस चैनल पे नए हैं। सो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.